नमस्कार दोस्तों तो आज हम डिस्कस करेंगे पोस्ट कोड CLERK का एग्ज़ाम है पोस्ट कोड 578 का Question paper दो हज़ार अठारह में कंडक्ट हुआ था तो आज हम इसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? तो इसका राइट आंसर है बांग्लादेश जो है भारत के साथ सबसे लंबी सीमा जो है साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय में पीर पंजाल श्रेणी किसका भाग है? तो हिमालय में जो पीर पंजाल श्रेणी है वो किसका भाग है? वो निम्न हिमालय का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी चोटी स्थित है। तो नंदा देवी जो चोटी जो हमारे उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी सागर जलाशय किस नदी पर स्थित है? तो गांधी सागर जलाशय जो है चंबल नदी के ऊपर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जैवमंडल रिजर्व नहीं है? तो इसमें जो ऑप्शन बी है जो नल्ला मलाई जो है जैवमंडल जो रिजर्व नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की सर्वाधिक शहरी जनसंख्या है? तो इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे निलेट की श्रेणी में रखेंगे? तो निलेट की श्रेणी में किसे रखेंगे? सोरगम सोरगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और मुंबई को जोड़ता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच एट जो है दिल्ली और मुंबई को जोड़ता है। नेक्स्ट वन, झावर खदा झावर खदानें किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो झावर किसके लिए? जिंक के लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में तालाब सिंचाई का उच्चतम प्रतिशत है? जहाँ पे तालाबों से सबसे ज़्यादा सिंचाई होती है वो कौन सा है? तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा होती है। मृत जीवों के शरीर पर भोजन प्राप्त करने वाले जीव होते हैं, अपमार्जक होते हैं। उनको क्या बोलते हैं हम? अपमार्जक बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वितीयक प्रदूषक है? द्वितीय प्रदूषक क्या है? Sulphuric acid. राइट आंसर इसका सल्फ्यूरिक एसिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? वो है बुल्लर लेक। वो बुल्लर लेक कहाँ पे है? ये जे एंड के में है। कहाँ पे है? जे एंड के में। नेक्स्ट, और ये चिल्का लेक हमारी कहाँ पे है? चिल्का लेक का क्वेश्चन में आता है तो चिल्का लेक हमारी उड़ीसा में है। लोटक लोकटक झील जो है, ये लोकटक झील जो मणिपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के लिए कैबिनेट मिशन प्लान ने किस पर विचार किया था? तो इसका जो है राज्यों का संघ पर उन्होंने विचार किया था, राज्यों के संघ पर विचार किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में धर्मनिरपेक्ष, जो धर्मनिरपेक्ष शब्द निम्न में से किस संविधान, किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो ये था हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था 1976 में हुआ था। जो बयालीसवां हमारा संविधान संशोधन 1976 में तब धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया था। चौतालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था हमारा? 1978। 52 संविधान संशोधन कब हुआ था? 1985 और 73 संविधान संशोधन हुआ था 1992 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार से भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है? तो भारतीय नागरिकता हस्तांतरण से के भी प्राप्त की जाती है, देशीकरण से भी, पंजीकरण से भी, और option D is right answer. Next, जनहित याचिका की अवधारणा उत्पन्न हुई थी। तो जनहित याचिका की धारणा कहाँ से? यूएसए से उत्पन्न हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1975 में आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो जब उन्नीस सौ पचहत्तर में आपातकाल की घोषणा की गई तो उस समय फर फखरुद्दीन अली अहमद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए प्रस्ताव भेजा जा सकता है। तो भारत के राष्ट्रपति को हटाने के लिए, भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए प्रस्ताव भेजा जा राज्यसभा में भेजा जा सकता है। भारत में सबसे बड़ा लोकसभा चुनाव क्षेत्र क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में कौन सा है? तो सबसे बड़ा कौन सा है? लद्दाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम लोक अदालत किस वर्ष आयोजित हुई थी? तो प्रथम लोक अदालत हमारी आयोजित थी 1986 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी राज्य में एक मंत्री व्यक्तिगत रूप व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति जवाबदार होता है? तो इसका राइट आंसर है राज्यपाल के प्रति जवाबदार होता है। संघ सूची में कितने विषय हैं? तो संघ सूची में 97 विषय हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम पंचायत की ग्राम पंचायत की आय का एक स्रोत है? तो ग्राम पंचायत की आय का एक स्रोत क्या है? उगाही कर। नेक्स्ट, राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। बीस सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम की की घोषणा पहली बार कब हुई थी? तो 1975 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की शुरुआत किस शहर से हुई थी? तो राष्ट्रीय आजीविका मिशन की शुरुआत हुई थी हमारी बांसवाड़ा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक वृद्धि सामान्यतः जुड़ी रहती है, मुद्रा स्फीति से जुड़ी रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी दर आरबीआई द्वारा निर्धारित की जाती है? तो आरबीआई द्वारा कौन सी पीएसएलआर जो है, पीएलआर जो है निर्धारित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआरडीए संबंधित। तो आईआरडीए क्या है? ये बीमा क्षेत्र से संबंधित है, जिसमें हमारा इंश्योरेंस वगैरह जो होता है। प्रत्यक्ष करों का न्यूनतम प्रभाव है। प्रत्यक्ष करों का न्यूनतम प्रभाव क्या है? पूंजी वस्तुओं पर। पूंजी वस्तुओं पर। निम्नलिखित में कौन सा क्षेत्र तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो कौन सा है? विद्युत जो है तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। व्यापार परिवहन जो है तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस योजना के दौरान हरित क्रांति प्रारंभ हुई? इस क्वेश्चन में डाउट है, ये थोड़ा चेक करना पड़ेगा, तो इसको एक बार चेक कर लीजिएगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। किसी देश की आर्थिक वृद्धि का सर्वोत्तम मापक क्या है? तो इनमें से कोई नहीं है। चाक की सहायता से ब्लैक बोर्ड पर लिखने में हमें क्या समर्थ बनता है? आसंजन, एडिशन जो होता है आसंजन, आसंजन बनता है। ठीक है। सोनार अधिकतर प्रयोग में लाया जाता है, नेविगेटरों द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा संवहनी ऊर्जा स्रोत है? तो संवहनी ऊर्जा स्रोत क्या है? जैव सहित ऊर्जा, जैव सहित ऊर्जा संवहनीय स्रोत है। नेक्स्ट मक्खन एक है, मक्खन एक क्या है? एक जेल है। निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व है? तत्व क्या है? हीरा, हीरा एक तत्व है। ठीक है। पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के उदाहरण है हीरे का चमक, हीरे का चमकना, रेगिस्तान में मर्चिका, कांच में आई दरार का चमकना, जल में पड़ी परख नली का चमकना। तो ये क्या है? पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाखून पॉलिश रिमूवर में होता है। नाखून पॉलिश रिमूवर में क्या होता है? एसीटोन होता है उसमें एसिड। तो right answer is A, acetone. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन गैस वेल्डिंग में प्रयुक्त होता है? तो गैस वेल्डिंग में क्या एसिटिलीन प्रयोग करते हैं। राइट आंसर क्या है? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटाखों पटाखों में चमकदार श्वेत प्रकाश उत्पन्न करने के लिए निम्नलिखित में क्या प्रयुक्त होता है? तो इसका सही है मैग्नीशियम, उसमें हम right answer is B. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है? ये प्राकृतिक बहुलक नहीं है। कपास जो है आपका प्राकृतिक है, रेशा रेशम जो आपका ऊन जो है प्राकृतिक है, तो टेफ्लॉन जो आपका प्राकृतिक नहीं है। कार्बन का शुद्ध रूप क्या है? तो कार्बन का सबसे शुद्ध रूप क्या है? हीरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरपतवारों को नष्ट करने के लिए किसानों द्वारा सामान्यतः प्रयुक्त किए जाने वाला प्रथम रसायन निम्नलिखित में से कौन सा है? प्रथम रसायन पूछ रहा है ये, प्रयुक्त किए जाने वाला रसायन कौन सा है? प्रयुक्त किए जाने वाला रसायन, सॉरी, प्रयुक्त किए जाने वाला रसायन कौन सा है? तो इसका टू फोर डी है।
गर्म करने पर निम्नलिखित में से किसका प्रसार सर्वाधिक होगा? तो गर्म करने पर वायु का प्रसार सबसे अधिक होगा। कॉन्टैक्ट लेंस बने होते हैं ल्यूसाइट के, कॉन्टैक्ट लेंस किससे बने होते हैं? ल्यूसाइट के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोबाइल फ़ोन बैटरी में प्रमुख रूप से प्रयुक्त होने वाली निम्नलिखित धातु कौन सी है? तो लिथियम जो है उसमें प्रयुक्त है। राइट आंसर इज सी. साबुन किसका सोडियम या पोटेशियम लवण है? ये सभी का है। तो right answer is D. Oleic acid हो गया, पेमिट, पेमिटिक एसिड हो गया आपका, सिट्रिक, सिट्रिक एसिड हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य प्रेमी पौधे कौन से हैं? तो सूर्य प्रेमी, सूर्य प्रेमी पौधे हैं, तो सूर्य प्रेमी पौधे कौन है? हीलियोफाइट्स। नेक्स्ट, पेशीय थकान किसके संचयन के कारण होती है? लैक्टिक एसिड के कारण जो पेशीय थकान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध किसका अल्प स्रोत है? तो दूध में क्या होता है? लो आयरन सबसे ज़्यादा होता है। ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन की रक्त स्कंद में भूमिका होती है? तो विटामिन के की रक्त स्कंद में मेन भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एनिमल, एनिमल स्टार्च के नाम से जाना जाता है? ग्लाइकोजन जो एनिमल स्टार्च के नाम से, ग्लाइकोजन जो है एनिमल स्टार्च के नाम के नाम से जाना जाता है। भूतनाथ, भूतनाथ मंदिर स्थित है, तो भूतनाथ कहाँ पे है? ये मंडी में है। तो ये किसने बनाया था? ये राजा अजबर सेन ने बनाया था। ये कब बनाया था? 1526 ईस्वी में बनाया था। इसको अर्धनारीश्वर भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में एकमात्र सैनिक स्कूल कहाँ, सैनिक स्कूल, सैनिक विद्यालय कहाँ स्थित है? तो सैनिक स्कूल एक ही है जो हम सुजानपुर टीरा हमीरपुर में आता है। ठीक है। नेक्स्ट वन, चंबा शहर की स्थापना किसने की थी? तो चंबा शहर की स्थापना किसने की थी? साहिल बर्मन ने। ठीक है, कब की थी? 920 में। चंबा शहर, ये पूछ रहा है चंबा शहर की स्थापना किसने की थी। और ये एक और क्वेश्चन इससे बनता है, चंबा रियासत की स्थापना किसने की थी? तो चंबा रियासत की स्थापना मेरू बर्मन ने 550-600 ईस्वी के बीच में की थी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरी किसकी सहायक नदी है? तो गिरी किसकी सहायक नदी है? यमुना की नदी है। तो यमुना की और सहायक नदियाँ कौन सी हैं? टोंस आ गई आपकी, पब्बर आ गई, अब आंध्रा आ गई। ठीक है, अब हम रावी के बारे में भी देख लेते हैं। तो रावी का प्राचीन नाम क्या है? प्राचीन इरावती। रावी का प्राचीन नाम इरावती और वैदिक नाम क्या है? परुष्णी। ठीक है, यमुना का प्राचीन नाम क्या है? कालिंदी। यमुना का प्राचीन नाम है कालिंदी।
ब्यास का प्राचीन नाम क्या है? बिपाशा। वैदिक नाम क्या है इसका? अर्जिकिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, history of the Mandi state किसने लिखी थी? तो हिस्ट्री ऑफ मंडी स्टेट किसने लिखी थी? मनमोहन ने लिखी थी। एम एस रंधावा ने कौन सी लिखी थी? Kangra painting travels in western Himalaya. और जे सी जे सी फ्रेंच ने कौन सी लिखी थी? हिमालय, हिमालयन आर्ट। तो रंधावा ने कौन सी लिखी थी? Kangra painting travel in the western and J C French ने हिमालयन आर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिपकी दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में? तो शिपकी दर्रा हमारे हिमाचल प्रदेश में किसमें? किन्नौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सी I S R complex किसके समीप? तो सी I S R जो कांगड़ा में पड़ता है आपका, पालमपुर के पास में। ठीक है, आई जी एम सी की स्थापना कब हुई थी? तो आई जी एम सी की स्थापना हुई थी 1966। और doctor Rajendra Prasad medical college Tanda की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ सतानवे में हुई थी। टांडा में कहाँ पे? कांगड़ा में स्थित है। हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे, तो हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? एस चक्रवर्ती। और मुख्यमंत्री की बात हम करें तो डॉक्टर वाई एस परमार। और प्रथम मुख्य सचिव की बात करें हम तो प्रथम मुख्य सचिव के नाम के एल मेहता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में भूंडा, हिमाचल प्रदेश में भूंडा समारोह कहाँ आयोजित किया? तो भूंडा कहाँ होता है? निरमंड कुल्लू में होता है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रताल झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में? चंद्रताल कहाँ पे है ये? आपका लाहौल स्पीति में चंद्रताल। तो चंद्रताल और भी बहुत वहाँ पे झीलें हैं आपका हो गया सूरज ताल हो गया, दीपक ताल हो गया, यूना यूना मासा हो गया, नील कंड हो गया, धनाकर हो गया, सिसु हो गया। कांगड़ा में कौन कौन सी होती है? कांगड़ा में आपकी ढल आती है, करेरी आती है। ठीक है, और शिमला में आपकी कौन सी आती है? गढ़कुफर है, तानू जुब्बल नारकंडा में, चंद्रनाहन है, कराली है, बरा दोन सर बरादनोसर बरादनोसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में प्रसिद्ध लबी मेला कहाँ आयोजित होता है? तो हिमाचल प्रदेश में प्रसिद्ध लबी मेला कहाँ पे होता है? आपका रामपुर में होता है। और रामपुर, रामपुर में एक और होता है फाग मेला, एक फाग मेला भी होता है। हलोग, हलोग में क्या, हलोग क्या, हलोग शिमला में पत्थर का खेल। ठीक है, और मनाली में क्या होता है आपका? सराही यात्रा। सराही यात्रा कहाँ पे होती है आपकी? कुल्लू में। ठीक है, डुगरी कहाँ पे होता है? ये एक मनाली में।
वाइल्ड फ्लावर हॉल किसका निवास निवास था? तो वाइल्ड फ्लावर हॉल जो किसका था? लॉर्ड किचनर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाहौल घाटी में, में सबसे ठंडा स्थान है। कोकसर जो है लाहौल सबसे ठंडा स्थान है। गुग्गा एक प्रसिद्ध है क्राफ्ट्समैन था, क्राफ्टमैन था मतलब एक क्राफ्टमैन था ये गुग्गा एक प्रसिद्ध। ऋषि वशिष्ठ ने अपनी अंतिम सांस सांस ऐसा माना जाता है यहाँ ली थी, टांडी में ली थी। अर्धगंगा स्थान है, तो अर्धगंगा स्थान कहाँ पे है? ये भरमौर में स्थित है। हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ा मत्स्य पालन केंद्र का दियोली में, दियोली बिलासपुर में है। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में। हिमाचल प्रदेश के नॉर्वे के सहयोग से ट्राउट, नॉर्वे के सहयोग से ट्राउट मछली पालन का प्रयोग, ट्राउट पालन किया जा रहा है। किसके सहयोग से किया जा रहा है? नॉर्वे के सहयोग से किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश में पर्वतारोहण संस्थान कहाँ पे है? मनाली में है। ये करंट अफेयर का है, तो ये 2018 का CLERK का पेपर है, तो इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। फिर भी अगर आपको देखना हो तो आप देख सकते हैं इसमें। हम सीधे चलते हैं नेक्स्ट इसमें। ये रीजनिंग पोर्शन हम दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हम जीके पोर्शन ही डिस्कस करेंगे। इंग्लिश वाला पोर्शन भी हम दूसरी वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब यहाँ से हिंदी डिस्कस करते हैं। जिसकी उपमा ना हो उसके लिए एक शब्द है अनुपम। जिसकी उपमा ना हो उसके लिए क्या है? अनुपम है। उसकी गाय काली है में कौन सा कारक है? तो उसकी गाले गाय काली है कौन सा है? संबंध कारक है। शुष्क का विपरीत अर्थ के अर्ध। शुद्ध शब्द अभिषेक। आंख का अंधा नाम नयन सुख कहलाता है, गुणों के विपरीत नाम। संज्ञा शब्द है, बच्चा संज्ञा शब्द है इसमें। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer transforms और a process data into a useful किसमें इंफॉर्मेशन में करता है। और desktop computer is also known as PC, नेक्स्ट क्वेश्चन है most powerful type of computer. तो मोस्ट पावरफुल क्या है? Super computer. नेक्स्ट क्वेश्चन है computer system is control by its. तो कंप्यूटर किसने सीपीयू के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोसेसिंग इन्वॉल्व्स। तो प्रोसेसिंग किसमें इन्वॉल्व होती है? इसका राइट आंसर है transforming input, input into output. Hardware in which data may be stored for a computer system is called memory. Next question है ALU of computer respond to the commands coming from. तो क्या होता है? Control section. नेक्स्ट क्वेश्चन है the name of the location of particular piece of data is it. क्या होता है इसका सही है? एड्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है shift, control, control, control shift and alt are called which of the following keys. तो इसको क्या बोलते हैं? मॉडिफायर की बोलते हैं। Which of the following produce high quality inputs. तो क्या होता है इसमें? High quality non impact print जो है हाई क्वालिटी प्रोड्यूस करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which, which of the following commands in MS Word is used to give a file name and place a line? Okay, save as. Next question है which of the following option in MS Word is used to display information such as title, page number of the content? तो इसके साथ है header and footer. In MS Word, a word gets selected by clicking it twice. Next question है bold, italic, regular commands in MS Word are also known, also known as font style. Next, which of the following cannot be used to create parallel style column in, column in the MS Word? क्या होता है? Format column. Next question है which of the following shortcut key is used to cut selected item in MS Word? Shift plus D. Next question है which of the following key is used to delete character to the left of the cursor in MS Word? Right answer backspace.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम राष्ट्रमंडल प्रथम राष्ट्रमंडल खेल वर्ष 1930 में कहाँ हुए थे? तो प्रथम राष्ट्रमंडल 1930 में कहाँ थे? हैमिल्टन, कनाडा में हुए थे। राष्ट्रमंडल खेलों में राष्ट्रमंडल खेलों में पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय राशिद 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 थे। किसमें जीता था ना? कुश्ती में 1934 में लंदन में जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? डूरंड कप आपका फुटबॉल से संबंधित है। फीफा कप 2018 किस देश में? रशिया में आयोजित है। ये 2018 का CLERK का पेपर है, तो इसमें ये 2018 का करंट अफेयर पूछा हुआ है। प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर। तो संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी आपकी 24 अक्टूबर 1945। तो इसका कार्यालय कहाँ है? इसका न्यूयॉर्क में है। और कौन कौन सी भाषाएँ? अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, अरबी और स्पेनिश। कार्यकारी भाषा कौन सी आप यू इसकी यूएन की? वो अंग्रेजी है। कितने सदस्य देश कितने? 193 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय अंटार्कटिक अभियान किस वर्ष शुरू हुआ था? तो प्रथम भारतीय 2007 में हुआ था। Right answer is D. Nobel पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ वितरित किए जाते हैं? तो प्रत्येक वर्ष कहाँ? स्टॉकहोम में किए जाते हैं। ठीक है, तो नोबेल पुरस्कार कब से दिए जा रहा है? 1833 में देना स्टार्ट किया था। प्रत्येक वर्ष कब? प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शीतकालीन वीरता पुरस्कार है? शीतकालीन वीरता पुरस्कार कौन सा है? शौर्य चक्र। अग्नि की उड़ान विंग्स ऑफ फायर के लेखक कौन है? तो wings of Abdul Kalam. Next question है, विश्व प्रसिद्ध फिल्म दी गांधी का निर्देशन किसने किया था? रिचर्ड एटनबरो। तो रिचर्ड एटनबरो ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पे है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय आपका हेग नीदरलैंड में। नेक्स्ट है, शार्क सचिवालय स्थित है। तो शार्क का सचिवालय कहाँ? काठमांडू में है। ठीक है, तो शार्क की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। काठमांडू, नेपाल काठमांडू में इसका। ठीक है, इसके सदस्य देश कितने? आठ हैं इसके। इंडिया, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय अप्रसार संधि कब अस्तित्व में आई थी? तो नाभिकीय अप्रसार संधि 1970 में अस्तित्व में आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? तो कौन? जर्मनी जो है स्थायी सदस्य नहीं है। संयुक्त राष्ट्र के पाँच स्थायी सदस्य हैं, तो पाँच स्थायी सदस्य कौन कौन से हैं? अमेरिका है, ब्रिटेन है, चीन है, फ्रांस है और रशिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अमेरिकी राष्ट्रपति उसके राष्ट्रपति बनने से पूर्व एक प्रसिद्ध फिल्म व टीवी कलाकार था? कौन थे वो? थे रोनाल्ड रीगन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय बिस्मार्क के नाम से जाना जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को बिस्मार्क के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक प्रसिद्ध सरोद वादक है? तो प्रसिद्ध सरोद वादक अमजद अली खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पैरो की उपाधि किसे दी गई थी? तो स्पैरो की उपाधि दी गई थी आपका मेजर राजेंद्र सिंह। तो लौह पुरुष कौन सा है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत का नेपोलियन कौन है? समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम है मौत का टीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध की प्रथम राजधानी कौन थी? कौन सी थी? मगध की प्रथम राजधानी गिरिव्रज थी, ठीक है। शिशुनाग गिरिव्रज इसकी राजधानी थी, ठीक है। एक क्वेश्चन और बनता है, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन शासक ने की थी। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? उदयन शासक ने की थी, ठीक है। शिशुनाग के समय मगध राजधानी, शिशुनाग के समय मगध की राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र थी। मगध की राजधानी पाटलिपुत्र थी। मगध पर, मगध पर शासन करने वाला प्रथम शासकीय वंश हर्यश्व था। कौन था? हर्यक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने, भारत के किस राज्य में नालंदा विश्वविद्यालय है? नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ आपका? आपका बिहार में है। तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त ने की थी। गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? विष्णु गुप्ता। गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी? श्री गुप्त ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र किस विषय से संबंधित है? कौटिल्य का अर्थशास्त्र राजनीतिक नीतियों से संबंधित है। कनिष्क के शासन के दौरान एक बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित थी? कश्मीर में आयोजित हुई थी।
मृच्छकटिक किसने लिखी थी? तो मृच्छकटिक किसने? शूद्रक ने लिखी थी। कल्हण ने कौन सी लिखी थी? राजतरंगिणी लिखी थी। बाणभट्ट ने कादम्बरी लिखी थी। नहीं, राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना की थी। तो राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना दंती दुर्ग ने की थी। कब की थी? सात सौ उनचास ईस्वी में की थी। इसकी राजधानी क्या है? मान्यखेत। तो इसकी क्या थी? राजधानी थी। कौन सा कौन सा दिल्ली सुल्तान बाजार नियंत्रण बाजार बाजार नियंत्रण व्यवस्था को प्रारंभ करने के लिए जाना जाता है? तो अलाउद्दीन खिलजी जो था बाजार नियंत्रण व्यवस्था को प्रारंभ करने के लिए जाना जाता था। ठीक है, इसमें दो तीन क्वेश्चन और बनते हैं। जैसे दिल्ली का पहला तुर्क शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था। दिल्ली का पहला शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था। ठीक है, गुलाम गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। बीजापुर किसके लिए जाना जाता है? तो बीजापुर गोल गुम्बज के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट वन, आईन अकबरी। आईन आईन ए अकबरी का लेखक कौन था? अबुल फजल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिशों द्वारा भारत में कौन सा प्रथम किला निर्मित किया गया था? तो प्रथम किला ब्रिटिशों का फोर्ट सेंट जॉर्ज जो है ब्रिटिशों द्वारा निर्मित किया गया था। निम्नलिखित में निम्नलिखित में कौन सी पंजाब के राजा रणजीत सिंह की राजधानी थी? तो लाहौर जो है पंजाब पंजाब के राजा रणजीत सिंह की राजधानी थी। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन में तो कुछ नहीं दिया तो बट इसके विलियम बेंटिक थे 1835। बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे? तो बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे? इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नेताओं में से कौन सा 1916 में लखनऊ समझौते का प्रमुख था? तो वीजी तिलक जो थे लखनऊ से प्रमुख थे। किसने गांधी को अर्धनग्न भिखारी कहा था? विंस्टन चर्चिल ने महात्मा गांधी को अर्धनग्न भिखारी कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश प्रथम मार्क्सवादी क्रांति हुई थी? तो रशिया में सबसे पहले मार्क्सवादी क्रांति हुई थी। किस शासक ने कहा था मैं राज्य हूँ? लुइस सोलहवें ने कहा था। गीत गोविंद किस भाषा में लिखी गई थी? तो गीत गोविंद जो है आपकी संस्कृत में लिखी गई थी। और गीत गोविंद किसने लिखी थी? जयदेव ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर, किस स्थान पर प्रसिद्ध रहस्यमय त्रिमूर्ति सदाशिव है? तो वो है एलिफेंटा। निम्नलिखित में से कौन सा सौर मंडल से संबंधित है? निहारिका जो है सौरमंडल से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी एक बहिर्मंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? वो है हाइड्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक आग्नेय चट्टान नहीं है? आग्नेय चट्टान कौन सी? नीस जो है आग्नेय चट्टान नहीं है। मैं ग्रे ग्रेवो, बेसाल्ट और ग्रेनाइट जो है ये सारी के आग्नेय चट्टानें हैं। Next, the Great Barrier Reef किस देश में स्थित है? तो ग्रेट बैरियर रीफ आपकी जो है ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। इसको हम क्या कहते हैं? प्रवाल भित्ति भी कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच टेरास जल संधि है। ऑस्ट्रेलिया न्यू गिनी के बीच में कौन सी है? टेरास जल संधि है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे बड़ी है? तो निम्नलिखित नदी सबसे बड़ी कौन सी है? अमेजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृष्ट छाया प्रभाव किससे संबंधित है? वो है पर्वतीय वर्षा से संबंधित। निम्नलिखित में से कौन सा किसी क्षेत्र के वातावरण का महत्वपूर्ण कारक नहीं है? देशांश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता उच्चतम होती है। तो जैव विविधता किसमें? टॉरिड क्षेत्र में उच्चतम होती है। साल वृक्ष किसकी प्रारूपी प्रजाति है? उष्ण कटिबंधीय मानसून वन की है। सुनामी का कारण नहीं है। सुनामी का कारण क्या नहीं? तूफान या हरिकेन जो है तो सुनामी का कारण नहीं होते हैं। विली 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 उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है। ठीक है, उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के तट में, उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के तट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू का तंबाकू का विश्व का शीर्ष उत्पादक कौन है? तंबाकू सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? आपका चाइना में होता है। और <clears throat> भारत में क्या होता है? भारत में आपकी चाय होती है सबसे ज़्यादा, ठीक है। गन्ना कहाँ होता है? गन्ना आपका ब्राज़ील में होता है। रबड़ आपका थाईलैंड में होता है। और यूएस में क्या होता है? यूएस में मक्का सबसे अधिक होता है और कपास सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा राज्य क्षेत्रफल में सबसे छोटा है? तो सबसे छोटा कौन सा क्षेत्र में? तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन्नार की खाड़ी किसके तट के साथ स्थित है? तो मन्नार की खाड़ी जो आपका तमिलनाडु के तट के साथ स्थित है। दुर्गापुर किस नदी के किनारे है? तो वो दुर्गापुर दामोदर नदी के किनारे स्थित है। एक और क्वेश्चन है जो आपका नेफोस्कोप, नेफोस्कोप क्या है? नेफोस्कोप बादलों की दिशा एवं गति मापने के लिए वाला यंत्र है। नेफोस्कोप बादलों की दिशा एवं गति मापने वाला यंत्र है।
I hope video आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hp Gk Quiz.